ओके, मेरे लाडलो, तो यहाँ तक का पॉइंट क्लियर हो गया। चलिए, तो in the previous two lectures हम लोगों ने सोप के बारे में डिटेल में बात कर ली। सोप का हम लोगों ने मेथड ऑफ प्रिपरेशन वाला पार्ट थोड़ा सा समझा, सोप क्या होता है हमने वो समझा, एंड सोप का क्लेंजिंग एक्शन समझा। अब गाइस इस लेक्चर में मैं आपके साथ में सबसे पहली प्रॉब्लम डिस्कस करूंगा कि यार आजकल सोप का इस्तेमाल वॉशिंग में, लॉन्ड्रीज में, क्लोथ्स वगैरह की धुलाई में क्यों नहीं इस्तेमाल होता। तो बेसिकली सबसे पहले हम लोगों को यह समझना होगा कि हार्ड वाटर का मतलब क्या होता है। हार्ड वाटर का मतलब क्या होता है बच्चा लोग? हार्ड वाटर मतलब ऐसा वाटर मेरे प्यारे लाडलो जिसके अंदर कैल्शियम या मैग्नीशियम के सॉल्ट्स हो। तो what are hard water? तो hard water is a water, क्या घटिया डेफिनेशन लिखवा रहा हूं मैं, <laughs> that contains, hard water is a water that contains, that contains calcium और मैग्नीशियम सॉल्ट्स। जिनके अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स हो उसको आप लोग क्या बोलते हो? Hard water. सॉफ्ट वाटर के अंदर सोडियम पोटेशियम के सॉल्ट हो सकते हैं, लेकिन अगर किसी सॉल्ट के अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट हैं तो समझ लो आपका पानी हार्ड वाटर है। Hard water do not form foam, यानी आपका जो झाग होता है ना, लेदर, जिसको आप लेदर भी बोल सकते हो, तो do not form foam with soap, with soap rather, R A T H E R, rather it forms scum, S C U M, scum with soap. अब ये स्कम क्या होता है मैं आपको इसका पूरा मैकेनिज्म समझाऊंगा, ठीक है। लेकिन उसके पहले गाइस एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मैं बताना चाहूंगा। अनअकैडमी पर अभी I have started a batch जिस पर मैं प्ला-, अ, क्लास टेंथ के बच्चों का बोर्ड एग्जाम्स के लिए रिवीजन करवाऊंगा। That will be starting from March, और उसके अंदर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पर आप लोगों को पूरा रिवीजन कराऊंगा। तो उस बैच की डिटेल, अ, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। अनअकैडमी पर 28 फरवरी को एक टेस्ट भी होने वाला है, वो स्कॉलरशिप टेस्ट है, उसका डिटेल भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। एंड, uh, मैं अनअकैडमी पर सिर्फ फाउंडेशंस के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, not eleventh and twelfth, eight nine tenth के बच्चों को फाउंडेशंस लेवल पर ही प्रिपेयर कर रहा हूँ हायर लेवल के लिए। तो अगर आप लोग चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उसके बाद चेक कर लेना। आगे बढ़ते हैं। It do not form soap, uh, foam with soap, it, it form scums. अब देखो एक्चुअली होता क्या है, जैसा आपका सोप है C seventeen H thirty five C O O negative and N A positive. अब जैसे ये सोप आपके हार्ड वाटर में गया, भाई हार्ड वाटर में आपके कैल्शियम के सॉल्ट्स होंगे। कौन कौन से सॉल्ट हो सकते हैं? आपका कैल्शियम सल्फेट हो सकता है, कैल्शियम क्लोराइड हो सकता है, ये सब आपके क्या होते हैं, अम, कैल्शियम सॉल्ट होते हैं। हो सकता है आपका मैग्नीशियम क्लोराइड हो, हो सकता है आपका मैग्नीशियम सल्फेट हो। तो ये सारे जो सॉल्ट्स होते हैं ये आपके पानी के अंदर होते हैं। तो देखो मैंने सी ए पॉजिटिव क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पर कैल्शियम पर plus two charge, S O पर, एस ओ फोर पर माइनस टू, कैल्शियम पर प्लस टू, सी एल पर माइनस वन, तो दो सी एल है इसलिए प्लस टू चार्ज है ना। यूजुअली कैल्शियम पर प्लस टू चार्ज होगा। जैसे ये सोप आपके वाटर के अंदर, आपके हार्ड वाटर के अंदर कैल्शियम सॉल्ट से या आपके मैग्नीशियम सॉल्ट से मिलेगा, यहां पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की वजह से आपका जो कैल्शियम है ये एक साथ दो सोडियम स्टीयरेट के मॉलिक्यूल को पकड़ लेगा। ये एक साथ क्या करेगा, C seventeen H thirty five C O O, C seventeen H thirty five C O O, ये इन दोनों के साथ में कंबाइन कर जाएगा ये, और ये एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बना लेगा जो कि वाटर के अंदर इनसॉल्युबल होगा। This is insoluble in water and it is called as scum. इसे ही क्या बोला जाता है, इसे ही स्कम बोला जाता है। तो या तो यहां पर कैल्शियम होगा या तो यहां पर मैग्नीशियम होगा। तो ये कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ में एक इनसॉल्युबल सा स्कम बना लेगा जो कि वाटर के अंदर इनसॉल्युबल होगा, और आपको ये व्हाइट कलर के फॉर्म में, जैसे कि अब दही जैसा कुछ होता है, ये आपको वाटर के अंदर बहता हुआ दिखेगा, आपको फोम या लेदर बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। आपको लेदर नहीं दिखाई देगा, आपको फोम दिखाई नहीं देगा, आपको स्कम दिखाई देगा। और स्कम क्यों बनता है? क्योंकि आपका जो सोप है ये हार्ड वाटर के अंदर मौजूद कैल्शियम या मैग्नीशियम के साथ रिएक्ट करके स्कम बना लेता है फोम बनाने की जगह। तो अब प्रॉब्लम ये हो गई कि अगर मान लीजिए आप लोग नॉर्मल पानी को, सॉफ्ट वाटर को कपड़े धोने में इस्तेमाल करेंगे तो भाई साहब वैसे ही पूरे इस वर्ल्ड में वाटर की स्कारसिटी है, मैक्सिमम वाटर हार्ड वाटर है इस वर्ल्ड में। आप ओशंस के पानी को, समुद्र के पानी को आप पीने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते बिकॉज दैट इज हार्ड, और अगर वो हार्ड है तो आप तो फिर उसके अंदर लॉन्ड्री का काम भी नहीं कर सकते। तो कैसा एक टेक्निक इस्तेमाल करी जाए, क्या किया जाए कि हम लोग हार्ड वाटर को, जो हमारे पीने के काम का नहीं है, हमारे इंडस्ट्रीज में किसी काम का नहीं है, हमारे हाउस होल्ड पर्पस में किसी काम का नहीं है, उसको हम कम से कम ऐसे काम में इस्तेमाल कर लें जो कि हमारे लिए यूजफुल हो, और वो पानी जो हमारे लिए वेस्ट था उसका हम इस्तेमाल कर लें। तो मार्केट में लॉन्च हुए डिटर्जेंट। तो basically in order to overcome this problem of soap, detergent जो है वो मार्केट में लॉन्च किए गए। घड़ी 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 पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, ऐसे आपके डिटर्जेंट्स मार्केट में आए। So detergents, now detergents were used to overcome the problem which are faced with soap, which are faced with soap when used in hard water, when used in hard water. जब आप हार्ड वाटर के अंदर सोप का इस्तेमाल करोगे तो आपको जो प्रॉब्लम आई वो डिटर्जेंट से ओवरकम हो गई। दूसरी प्रॉब्लम, आपके जो भी डिटर्जेंट्स हैं, detergents do not form scum, they do not form scum with hard water, with hard water, rather they give, या rather it gives, rather it gives foam with any kind of water. Soft water हो, हार्ड वाटर हो, कोई भी हो, इसका काम स्कम देने का है, सॉरी सॉरी इसका काम फोम देने का है, ये फोम देगा, ये स्कम फॉर्मेशन बिल्कुल भी नहीं करेगा। तो इस रीजंस की वजह से, इस कारण की वजह से हम लोगों ने मार्केट में डिटर्जेंट को लॉन्च किया। And therefore in laundries, in laundries detergents are preferred, detergents are preferred over soaps, इसीलिए ये बेस्ट होते हैं। हाँ, थोड़े से रफ होते हैं, थोड़े से हैवी होते हैं, थोड़े से खतरनाक होते हैं, इसलिए इनको बेदिंग पर्पस से, बेदिंग मतलब नहाना, इसको आप बात बोलते हैं, एक्चुअली इट इज बेदिंग। तो जो बेदिंग पर्पस से हम इसका इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि स्किन को खराब कर देता है, बट लॉन्ड्रीज में इसका इस्तेमाल किया था। तो स्टार बना के एक पॉइंट लिख लीजिएगा, they are hard, they are hard for skin, hard for skin and may cause skin problems, therefore cannot be used, cannot be used for bathing. नहाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इतना नोट कर लो, फिर डिटर्जेंट क्या होता है वो समझाता हूं। ठीक है लाडलो, गुलगुलो, मेरे बच्चों, मेरे बकूड़ों, मेरे बेटों, <laughs> आगे बढ़े, चलिए ग्रेट। अब मैं आपको बता देता हूं कि भाई डिटर्जेंट्स क्या होते हैं, इनका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है और ये स्कम क्यों नहीं बनाते। तो सबसे पहले हम लिखेंगे detergents are the अमोनियम और sulphate form of long carboxylic acid, यानी कि बस सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। आपके यहां पर भी कार्बोक्सिलिक एसिड्स होंगे, लंबे लंबे कार्बोक्सिलिक एसिड होंगे, लेकिन वहां पर सोप में या तो सोडियम होता था या पोटेशियम होता था, यहां पर अमोनियम होगा या सल्फेट होगा। लॉन्ग कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन यहां पर भी होगी। भाई लॉन्ग कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन नहीं होगी तो ऑयल में कौन डिसॉल्व करेगा, गंदगी में, डर्ट में कौन डिसॉल्व करेगा, ये जरूरी है। और अमोनियम और सल्फेट आपके कैटायनिक या एनायनिक पार्ट हो जाएंगे, तो ये वाटर के अंदर डिसॉल्व हो जाएंगे। तो सब कुछ सेम रहेगा, मैकेनिज्म सब कुछ सेम रहेगा, बस फॉर्म बदल जाएगा। तो यहां पर हमारे पास में एक एग्जाम्पल है, C H three C H two whole ten C H two S double bond O double bond O O negative N A positive. अब यहां पर आप देखो क्या हुआ, यहां पर आपके पास में लॉन्ग कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन थी, यहां पर S double bond O double bond O O negative N A positive आ गया। इसको बोलते हैं sodium lauryl sulphate, sodium lauryl sulphate. ये एक प्रकार का डिटर्जेंट है। यहां पर आप देखो आपका सल्फेट ग्रुप आ गया, सोडियम लोराइल सल्फेट। यहां पर आप देखो आपके पास में 10 11 12, यानी यहां पर आपके पास में टोटल 12 हाइड्रो, अ, कार्बन है, 1 2 और 10 12, फिर 20 21 22 23 24 25, 25 हाइड्रोजन है, SO3 नेगेटिव है और Na पॉजिटिव है। ये आपका एक डिटर्जेंट हो गया। समझ में आ रही बात आपको? दूसरा आपके पास में हो सकता है C H three C H two fifteen N C H three C H three C H three positive B R negative. इसको बोला था सिटाइल ट्राइमिथाइल अमोनियम ब्रोमाइड। इस वाले डिटर्जेंट को बोला जाता है सिटाइल ट्राइमिथाइल अमोनियम ब्रोमाइड। तो ये भी एक प्रकार का आपके पास में, अम, डिटर्जेंट होता है। तो आपको है ना रटना नहीं है इनको, आप टेंथ में हो, इतना ज़्यादा हेवी वाले पे जाने की ज़रूरत नहीं, इतना हेवी ड्राइवर बनने की ज़रूरत नहीं अपने को। आप इसको चाहो तो ऐसे याद कर लो। तो ये हो गया तुम्हारा सिटाइल अमोनियम ब्रोमाइड। तो यहाँ पर आपने देखा कि आपके पास में अमोनियम की चेन है, अमोनियम पर पॉजिटिव, ब्रोमीन पर नेगेटिव। तो ये भी आपका इस प्रकार का डिटर्जेंट कुछ होता है। तो ये दो डिटर्जेंट के नाम आप बस याद कर लो, अमोनियम सोडियम लोराइल सल्फेट या सिटाइल ट्राईमिथाइल अमोनियम ब्रोमाइड। इन दोनों में से कोई एक भी नाम याद कर लोगे तो आपका काम हो जाएगा। अब गाइज ये स्कम क्यों नहीं बनाते हैं? क्योंकि बेटा ये जो मॉलिक्यूल है बड़े कॉम्प्लेक्स है, ये जो मॉलिक्यूल है ये बड़े कॉम्प्लेक्स है, और कॉम्प्लेक्स होने की वजह से ये टूटते नहीं हैं। ये आपके हार्ड वाटर में जाने के बाद कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन नहीं करते। तो basically they do not react with the calcium and magnesium salt of the hard water and therefore do not form scum. तो इसीलिए इनका इस्तेमाल किया था। तो हम यहां पर लिख सकते हैं that these detergents do not react, do not react with calcium और magnesium salts of hard water, of hard water. उनके साथ ये बिल्कुल रिएक्ट नहीं करते, बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करते, और इस वजह से, और इस वजह से स्कम फॉर्मेशन नहीं होता। Therefore scum formation will not take, therefore no scum formation takes place, no scum formation takes place. लाड लो, गुलगुलो, बकुड़ो बच्चों, क्या ये चीज क्लियर हो गई? तो यहां पर मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों का ये वाला पार्ट खत्म होता है एंड, uh, आप लोगों का ये फाइनली चैप्टर भी खत्म होता है। तो अब गाइज हम लोग हमारा नया चैप्टर्स का स्टार्ट करेंगे, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, जल्दी से जल्दी। फिर आप लोगों का रिवीजन का भी कुछ सेटअप जमाते हैं। वैसे मैं अनअकैडमी पे तो रिवीजन करवा ही रहा हूँ, अम, अगर होगा तो अपन यहाँ पर बायोलॉजी स्टार्ट कर देंगे, देखते हैं जो भी होगा। तो अब इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं, इस चैप्टर को यहीं खत्म करते हैं। That's all for today, bye bye and have a great day मेरे प्यारे बच्चों।